Hey everyone, welcome to the laptop series. Laptop series में हम आपको आपके बजट और कैटेगरी के हिसाब से laptops रिकमेंड करते हैं और आज के इस वीडियो में हम जो कैटेगरी कवर करने वाले हैं वो है laptops for graphic designers. तो अगर आप यूज़ करते हैं softwares like photoshop, illustrator, sketch, inkscape, तो आपके लिए ये वीडियो है। तो गाइस, जब आप ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए एक laptop सिलेक्ट करते हो ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसकी होती है प्रोसेसर। प्रोसेसर के साथ साथ आपको स्क्रीन भी देखना होता है कि स्क्रीन जो है वो अच्छा कलर प्रोड्यूस करे। इन दो एस्पेक्ट को ध्यान में रख के ही आपको अपने लिए laptop सिलेक्ट करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की जिनका बजट है तीस हज़ार से कम और एक डिजाइनिंग के लिए laptop ढूंढ रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा एसर एक्सटेंजा, जो कि आता है Ryzen three seven three two zero U के साथ। ये laptop करंटली अनअवेलेबल बता रहा है, कल तक तो अवेलेबल था ये, बट मे बी आप ये वीडियो देख रहे हो उस टाइम पे अवेलेबल है तो आप इसे जरूर कंसिडर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और अगर ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है तो आप जा सकते हैं H P two fifty five notebook के साथ, जो कि आता है Ryzen three three two five zero U के साथ, जो कि एकदम टाइट बजट के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। अगर आप थोड़ा ज्यादा स्पेंड कर सकते हो तो आप जा सकते हैं ऑनर मैजिक बुक 14 के साथ। इसमें आपको Ryzen five fifty five hundred U देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर रहेगा। ऑल्सो आप एसर एस्पायर लाइट के साथ भी जा सकते हैं, जो कि आता है Ryzen five fifty five hundred U के साथ ही, और उसमें आपको सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही आपके लिए यूजफुल होगा। या फिर आप कंसिडर कर सकते हैं एसस वीवोबुक 15, जिसमें आपको आई थ्री ट्वेल्व जेन का प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो अगर आपका बजट पचास हजार रुपए से कम है तो यहाँ पे आप जा सकते हैं Xiaomi notebook ultra pro max के साथ, सॉरी अल्ट्रा प्रो नहीं अल्ट्रा मैक्स के साथ। ये आपको मैकबुक का वाइब दे देगा और ये आता है I five eleven three twenty H के साथ। इसमें आपको सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम देखने को मिलता है with Intel Iris Xe graphics. इस लिस्ट का जो अगला laptop है वो है कॉम्पैक्ट laptop, जो कि है ऑनर मैजिक बुक एक्स फोर्टीन, जिसमें आपको I five twelve four fifty H देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। इस लिस्ट में जो नेक्स्ट laptop है वो है एसस वीवोबुक सिक्सटीन एक्स। ये एक सिक्सटीन इंच का laptop है जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा आपके वर्क फ्लो के लिए। इसमें आपको Ryzen five fifty six hundred H देखने को मिलता है। तो अब बजट थोड़ा और बढ़ाते हैं, बात करते हैं अंडर सिक्सटी थाउजेंड वाले laptops की। यहाँ मैं आपको रिकमेंड करूंगा Asus VivoBook Go fifteen OLED। ये एक ओलेड स्क्रीन के साथ आने वाला laptop है जिसमें आपको देखने को मिलता है Ryzen five seven five two zero U। उसी के साथ साथ आपको इसमें सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम भी देखने को मिलता है। इस लिस्ट का जो अगला laptop है वो है Asus VivoBook sixteen X, जो कि आता है Ryzen seven fifty eight hundred H S के साथ। इसमें भी आपको सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम देखने को मिलता है। तो अब बात करते हैं budget under seventy thousand rupees. Here will recommend Asus VivoBook S fifteen OLED, जिसमें आपको Intel i five Evo twelve five hundred H देखने को मिलता है with Intel Iris Xe graphic and sixteen G B of RAM. Next laptop इस लिस्ट में है Asus VivoBook Pro 15, जिसमें आपको देखने को मिलता है Ryzen five fifty six hundred H और ये आता है laptop sixteen GB of RAM के साथ और इसमें आपको ग्राफिक कार्ड भी देखने को मिलता है आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी। तो आप इसमें गेमिंग एडिटिंग भी कर सकते हो विथ डिजाइनिंग वर्क। और अगर इसके ऊपर के बजट की बात करें तो आप जा सकते हो Asus VivoBook 15 OLED के साथ, जो कि आता है Intel i five thirteen gen के साथ। इसमें भी आपको sixteen G B of RAM, OLED screen और Intel Iris Xe graphic card देखने को मिलता है। तो गाइस, यहाँ पे बहुत सारे लोग का क्वेश्चन आता है कि वो क्या एक टच स्क्रीन laptop ले सकते हैं फॉर डिजाइनिंग वर्क। तो मेरा ओपिनियन यह है कि आप बाय तो कर सकते हो, बट वो बहुत ही महंगे होते हैं एज कंपेयर टू नॉर्मल। मतलब मैं विंडोज की बात करूँ स्पेसिफिकली, मतलब आप जो टच स्क्रीन के लिए जितना पे करते हो ना उसमें आपको हाई स्पेसिफिकेशन वाला laptop मिल जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप हाई स्पेसिफिकेशन वाला laptop ले लें और उसके साथ आप एक ड्रॉइंग पैड भी यूज़ कर सकते हो। इवन आप आई पैड भी कंसिडर कर सकते हो फॉर डिजाइनिंग वर्क, आजकल बहुत ही लोग यूज़ करते हैं उसे। प्लस उसके ऊपर का बजट है तो आप MacBook Air M one, M two या फिर मैकबुक प्रो भी ले सकते हो अपने बजट के अकॉर्डिंग।
वो भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहता है फॉर डिजाइनिंग वर्क। और गाइस आने वाले टाइम में अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे सेल आने वाली है, तो आपको सेल से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, कौन से लैपटॉप वो टाइम पे अच्छे सेल में है, कौन से लैपटॉप आपको कंसिडर करने सकते हैं, तो आप हमारा WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर सकते हो। उसका लिंक मैंने आपको ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जो भी अपडेट है, मुझे जो भी अच्छी डील लगी मैं आपको वहाँ पे पोस्ट कर दूंगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, व्हाट्सएप का जो कम्युनिटी है वो ज्वाइन जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।